देहरादोन के जॉली ग्रांट पुलिस चौकी इलाके में सोमवार सुभव मौनिंग वॉक को निकले दो बुजुर्गों की सलक हाथसे में मौत हो गई दोनों के शौओं को पोश्ट माटम के लिए भेज दिया गया है हाथसा जंगलाद चौकी के पास हुआ है दोनों शौओं तक्रीबन 80 मीटर की दूरी पर पड़े हुए मिले मिली जानकारी के मताविक सोमवार की सुभव पुलिस को जानकारी मिली की जॉली ग्रांट पुलिस चौकी क्षेत्र में रिशिकेस मुख्य मार्ग पर दो शौओं पड़े हुए है इसके बाद पुलिस की टीम मौके पर पहुँची पुलिस को घटना अस्तल पर एक हाथ का दस्ताना मिला इससे कुछ दूरी पर एक बुजर्ग का शौओ पड़ा हुआ था उससे तकरीबन 75 मीटर की दूरी पर दूसरा शौओ पड़ा हुआ मिला मौके पर सड़क पर वाहन के टायरों के निशान और वाहन के शीशे के टुकड़े भी मिले इससे अनुमान लगाया जा रहा है कि किसी अग्यात वाहन ने दोनों को टकर मारी होगी शौओ की तलाशी लेने पर पुलिस को उनके पास से आधार कार्ड मिले जिनके आधार पर उनकी शिनाक्त की गई फिलाल पुलिस को एकसिडेंट करने वाले वाहन की पहचान नहीं हो सकी है पुलिस वाहन की पहचान करने में जुटी है दोनों शौओ को पोश्टमाटम के लिए डोई वाला अस्तित सामुदाइक स्वास्त केंद्र बेज दिया गया है